इस वीडियो में हम बताएने वाले हैं जब आप बैंक ओप बड़ोधा पर अपना अकाउंट बनाते हैं या फिर बैंक ओप बड़ोधा का मोबाल अप्लिकेशन जो है लॉगिंग करने की कोशिश करते हैं फर्स टाइम से पेसाज चीदे करते हैं तो वहाँ पर आपको इस त क्योंने हो रहा चले बताते हैं उससे बहले लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तो देखें बैंक ओप बड़ोधा में आपको जब आप फर्स टाम बैंक ओप बड़ोधा में अकाउंट जो है लॉगिन या फिर बनानी की कोशिश करते हैं एप्लिकेशन के अं अगर आप चाहते हैं कि बैंक ओब बड़ोधा के मॉबैल अप्लिकेशन में आप अकाउंट बनाएं आपके अ कंदल करने के लिए तो उस केस में आपको वही मोबेल नमबर ठीक है अगर आप दूसरा डालोगे तो नहीं बनेगा क्योंकि bank account में जो mobile number है वही यहाँ पर आपको डालना है देन आपको यहाँ पर send button मिल जाता है नीचे की तरफ यह send button पर दबाएंगे आप तो आपको OTPI आईगा देन आपका account आगे बढ़ेगा प्रोसेस होगा देन आपको details फिल करने होगी और आपका account जो है create हो जाएगा देन आप अपने bank को बढ़ता के account को जो है bank account को app के थूँ manage कर पाओगे history वगेरा या फिर जो भी चीजे है online तरीके से payment वगेरा तो इससे कर पाओगे ठीक है बट आपने problem यही है कि आप वो mobile number नहीं डाल रहे है कभी कबर यह होता है कि आपको लगता है mobile number हमारा यही है बट bank में हमारा mobile number जो है वो link नहीं होता है तो एक बार bank में ज चेक कीजे या फिर चेक ना करते हुए directly एक application form दे दीजे mobile number linking का आपका जो भी mobile number है वो उनको पहिज दीजे उसमें application form में and then आप जो है आप चेक कीजे 2-3 तीन दिन लगते है कम से कम जो है mobile number register होने में पैंको बड़ादा या फिर कोई भी बैंको application form देने के बाद लगबग 48 घंटे या फिर उससे ज्यादा लगबग 3 दिन वान लीजे और उसके बाद आपका जो है काम हो जाएगा उमेद आप समझ गए होंगे वीडियो अगर आपको अच्छी लगते है तो like और जरू चैनल को subscribe कर लीजेगा